आख कि इस वीडियो में संख्याओं का योगफ़ निकालने की ट्रिक जानेगे और बहुत ही आसान तरीके से समझें गे पहला सवाल दिया गया है एकसे-पचिस तक की संख्याओं का योगफ़ल गयात कीजी दूसरा सवाल क्तव दिया गया है एक से बीस तक की संख्याओं का योगफल ग्याद कीजिए मतलब थोड़ा सा अंतर कर दिया गया इसमें पूछा गया एक से पचास तक की संख्याओं का योगफल और इसमें पूछा गया एक से बीस तक की संख्याओं का योगफल तो आपको लाश्ट वाली संख चेहाएँ पच्यास ठीक फिर उसके बाद उसमें जो है उससे एक अधिक पचास से एक किया होगा तो गुड़ा कर देञा है घुच अब बटे में क्या कर देना है दो अब जब आप busy करेंगे तो या तो दोसे यह वाले संखहा कर जाएगी या फिर यह वाले संख्या कर जाएगी तो देखें दो से कौन सी संख्या कट रहें पचास तो पचास को हम दो से कार देते हैं अब क्या गया पचीस गुड़े 51 तो यह 51 गुड़े पचीस दोनों बात सेम ही होती है ना अब पचीस का गुड़ा 51 के साथ करके देख लीजिए जो भी आएगा यह तो यहां पर जो उत्तर आया क्या गया 1275 तो एक से पचास तक की संख्याओं का योगफल 1275 होता है यह होती है ट्रिक अब जैसे कह दिया गया है दूसरे सवाल में एक से बीस तक की संख्याओं का योगफल ग्याद कीजिए तो हम लिख देंगे डिरेक्ट योगफल बराब सबसे लास्ट वाली संख्या 20 उससे एक अधिक का गुड़ा कर दीजिए इंटू 21 बटे में दो तो इससे यह संख्या कट गई दस बार में अब 21 का गुड़ा दस से करेंगे तो 210 आ जाएगा इसका मतलब जो एक से दस बीस तक की संख्याओं को योगफल है वो 210 होता है अगर हमसे पूछ लिया जाए एक से पंदरा तक की संख्याओं को योगफल यह पूछ लिया गया तो हमको कुछ नहीं करना बस वही ट्रिक करनी है सबसे लास्ट वाली संख्या लेक दीजिए फिर उसके बाद उससे एक अधिक सोला बटे में क्या कर देना है दो अब देखिए को 2358120 तो 120 आ जाएगा इतना उथ्तर आ झाएगा ठीक संख्याओं को जोड़ेने का लिब सकते हैं जब आपको एक से यह एक से निकाल सब्सक्राइब पसंख्राइब निकेविए Tag इवाट टो भीटे जयेगा तो 5-40 दो आप नहीं निकाल पाएंगे मतस्केμέ करें तो 5-40 निकालेंगे फिर जहाएं धी होता है नियम यह वीडियो आपको को helpful लगा होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब जरूर करने ठाइंक यूँ